Okay, so good morning all of you. आज हम लोग uh, करेंगे the first topic of application part in CM1 which is loan schedules, right? But हमेशा लाइफ में याद रखना, कोई भी चीज आगे बढ़ने से पहले तुम आगे आगे बढ़ते जा रहे हैं और तुम अगर पीछे का भूलते जा रहे हैं तो वैसे पढ़ के कोई पॉइंट नहीं है, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ तक का एग्जाम फॉर्मेट बहुत अलग होता है और अब जो तुम लोग एग्जाम लिखेगा दैट इज प्रोफेशनल एग्जाम, उसका फॉर्मेट बहुत अलग रहता है। तो क्लास ट्वेल्थ तक का सीन ऐसा रहता है कि आपको एक सर्टेन बुक्स दिया जाता है, एक साल का प्रेप टाइम दिया जाता है, वो आप अच्छे से करके एग्जाम लिखते हो, right? And most of the content book से ही आता है। अभी प्रोफेशनल एग्जाम में क्या होता है ना, जो टॉपिक छोड़ के जाएगा, जैसे मान लो इसमें तेरह बुकलेट है, CM1 में मान लेते हैं कि एक्स नंबर ऑफ चैप्टर्स है, ठीक है, पच्चीस तीस चैप्टर है, तो तुम एग्जाम में अगर मान ले सॉलिड प्रेप नहीं करके जाता है, या फिर बहुत सारा इंस्टीट्यूट्स में क्या होता है कि पेपर्स को गेम किया जाता है कि एग्जाम से पहले इंपॉर्टेंट क्या है, कहां से आएगा, ठीक है ना, वैसे तरीके से प्रोफेशनल एग्जाम का प्रिपरेशन नहीं होता है, because as a professional people expect you to know everything, ठीक है ना। तुमको एक इंश्योरेंस कंपनी का प्राइसिंग भी पता होना चाहिए, रिजर्विंग भी पता होना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता है कि तुमसे प्राइसिंग का पूछा तो तुम बता दिया, रिजर्विंग का बोला हाई लाए तो हम पढ़े ही नहीं थे। तो एज अ प्रोफेशनल तुम एग्जाम उसी माइंडसेट से लिखो कि तुमको आगे जाके काम करना है एंड अपना बेस को जितना स्ट्रांग बनाएगा उतना बढ़िया रहेगा। सो थिंग्स लाइक क्या इंपॉर्टेंट है, क्या छोड़ सकते हैं, क्या कर सकते हैं, वैसे उस टाइप से यहां पर प्रेप नहीं होता है, ठीक है। तीन सौ घंटे का सॉलिड प्रेप दरकार पड़ता है एक बार CM1 को कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। एंड जब हम लोग बोलते हैं कि हम लोग आज से अप्लाई करेंगे, मतलब तुम अपना दिमाग को भी अप्लाई करेगा उसमें, ठीक है ना। सो, कभी भी ये माइंडसेट से प्रिपेयर मत करना कि भाई मेरे को ये टॉपिक छोड़ देना है, मेरे को आ, ये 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 करके जाना है बिकॉज इससे ज्यादा नंबर का आता है। उस टाइप का गेमिंग प्रोफेशनल एग्जाम में नहीं होता है। एक बात याद रखना, तुम डाउट नहीं पूछेगा तो इंस्टीट्यूट उसी से क्वेश्चन पूछेगा। आपका डाउट इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन होगा क्योंकि इंस्टीट्यूट लव्स बेस, इंस्टीट्यूट को बेस पसंद है, ठीक है ना। पहला चीज ये। दूसरा चीज ये, ये सिर्फ तुम्हारा टेक्निकलिटीज का एग्जाम नहीं है कि तुम पढ़ा और तुम एग्जाम लिख दिया। वहां पर तुम्हारा एक्यूरेसी, वहां पर तुम्हारा स्पीड, हर चीज चेक होगा। उसके लिए हमने टाइपिंग के वीडियोस दिए हैं जिसमें अब तुम टाइपिंग का वीडियोस प्रैक्टिस करना चालू कर सकता है, ठीक है। ऐसा है कि अभी हम लोग चालीस घंटे का क्लास किए, कल मैंने एस्टिमेट लगाया था, तो अभी हम लोग चालीस घंटे का क्लास किए हैं। तो ये जो फोर्टी आवर्स में जो मैंने पढ़ाया है ना, इसको दस बार कर लेना, बिकॉज तुमको बार बार क्या करना है, खाली प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। अभी तक तुम देखा भाई हम लोग इतना प्रैक्टिस किए, लेकिन हमारा अभी तक सिर्फ दो टॉपिक कवर हुआ, राइट? तो तुमको लग रहा होगा हम इतना पढ़ लिए हैं, इतना दिन से क्लास आ रहा है, लेकिन कुछ आगे ही नहीं बढ़ रहा है, इतना ही टाइम लगेगा क्या बाकी में? नहीं, इतना टाइम नहीं लगेगा बाकी में। तीन घंटे का क्लास, ठीक है, मैंने सुबह एस्टिमेट लगाया, तीन घंटे का क्लास, तीस क्लास। अब हम लोग बाकी सारा उसमें कवर कर लेंगे, जितना भी रिमेनिंग टॉपिक्स है, टेन टू इलेवन टॉपिक्स है, हम लोग उसमें कवर कर लेंगे, क्योंकि हमारा बेस बहुत अच्छा बन चुका है, ठीक है ना। तो ये चीज हमेशा दिमाग में रखना है कि मेरे को ऐसा प्रेप करके जाना है कि एग्जाम तो मैं पास हो ही जाऊंगा। Passing is not challenging for us, ठीक है ना। वो जो कंटेंट क्या कहना चाह रहा है उसको जितना ग्रास्प करोगे उतना कम है। उसके लिए आपको पूरा मेरा नोट्स, सारा क्वेश्चंस, इंस्टीट्यूट का मैट, पास पेपर्स, जो हमने समरी दिया है वो सब पूरा एकदम अच्छे से एग्जाम में करके जाना पड़ेगा। जितना भी फ्रिक्शन आएगा सब पहले एग्जाम में आएगा। तुम देखेगा हम प्रैक्टिस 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 कर रहा है लेकिन मेरा हो नहीं रहा है, फिर दोबारा तुम प्रैक्टिस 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 करेगा, देखेगा कुछ कुछ हो रहा है, फिर धीरे धीरे करके तुम और प्रैक्टिस करेगा, देखेगा हाँ every day you will get better. Practice करना मत छोड़ो, जितना प्रैक्टिस करेगा उतना तुम लोग का स्पीड बढ़ेगा, उतना तुम लोग को चीजें समझ में आने लगेंगी। एंड एक दिन देखेगा एग्जाम आ गया, तुम एग्जाम लिखा और तुम पास हो गया। सिर्फ प्रैक्टिस तुम लोग को बार बार करना है, बाकी और कुछ दिमाग में नहीं लगाना है। जितना हो सके खाली प्रैक्टिस करना है। पूरा प्रॉब्लम मेरे टाइम में क्या इशू था, my friend Praveen Sancheti and मैं, मेरे में तुम लोग दोनों में सिर्फ एक ही चीज का फर्क है। मेरा हर एग्जाम में आता था सिक्सटी, उसका रैंक वन आता था। दोनों के उसमें पता फर्क क्या, मैंने रैंकर माइंडसेट को बहुत क्लोजली देखा है। क्या फर्क होता था, मैं खाली सम्स देख लेता था, मेरे को लगता था मैं इंटेलिजेंट हूं, मैं एग्जाम में मैनेज कर लूंगा, बट मैं एग्जाम में मैनेज नहीं कर पाता था। समहाउ मेरे को एग्जाम में जब मैं सम बनाता था तब मेरे को फ्रिक्शन आता था कि हाँ भाई यहाँ पर प्रॉब्लम है, यहाँ पर मेरे को प्रॉब्लम आ रहा है, क्योंकि मैंने सम खाली देख लिया था। मैं देखता था, एक बार मैंने बनाया, उसके बाद मेरे को लगता था यार दोबारा क्यों बनाना है, मैं देख लूंगा तो भी तो वो दिमाग में बैठ रहा है, बट वो बैठता नहीं था। पूरा एंड तक सोल्यूशन बनाएगा तब जाके तुम एग्जाम में उस चीज को टाइम में कर पाएगा। अभी हम लोग एक क्वेश्चन को आधा घंटा में करेंगे, एग्जाम में उसी क्वेश्चन को तुमको पंद्रह मिनट बारह मिनट में बनाएगा, तब जाके तुम्हारा पेपर कंप्लीट होगा। समझ गया? तो ये सब बेसिक बेसिक चीज, प्रोफेशनल एग्जाम बहुत रूथलेस होता है। जैसे देखा तो इंडिया का गेम में क्या हुआ, दस मैच वर्ल्ड कप में वो लोग जीत गया, लास्ट में फाइनल में जाके हार गया। समझ गया? यहां पर भी वैसा ही होता है। यहां पर तुम्हारा मन कर रहा है, तुम्हारा रोने का इच्छा कर रहा है, धोने का इच्छा कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, खाने का इच्छा कर रहा है, नहीं कर रहा है, बट तुमको हर रोज किताब लेके बैठना पड़ेगा, तब जाके तुम चार साल में एक Actuary बन पाएगा। अच्छा समझ रहे, प्रोफेशनल एग्जाम ऐसे नहीं दिया जाता है, इसीलिए वर्ड प्रोफेशनल यूज किया गया है, इसीलिए वर्ड प्रोफेशनल यूज किया गया है। समझते हैं? यहां पर एग्जाम्स आर वेरी रूथलेस। अगर तुमको वो चीज आता है तो तुमको नंबर मिलेगा, नहीं आता है तो नंबर नहीं मिलेगा। जैसे स्कूल में क्या होता है, फेवरेटिज्म आता है। जब हम लोग स्कूल लेवल पे एग्जाम्स लिखते हैं, टीचर का एक फेवरेट स्टूडेंट बन जाता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, टीचर क्या करता है, दो तीन नंबर ज्यादा दे देता है। यहां पर वैसा नहीं होगा, कॉलेज में वैसा नहीं होता, एक रोल नंबर होता है। और अभी वो सब सिस्टम आ गया है कि मतलब बहुत पहले से, मेरे टाइम से आ गया था, तो पता ही नहीं चलेगा कि कौन एग्जाम लिख रहा है।
ठीक है ना। तो प्रोफेशनल एग्जाम में और क्लास ट्वेल्व का एग्जाम में बहुत फर्क है। और अभी सबका ट्वेल्व का रिजल्ट आया है तो उतना मत सोचना, जो रिजल्ट हो गया हो गया, अब आगे का सोचो, अब आगे का सोचो। ऐसा कुछ नहीं होगा कि तुम्हारा जेवियर्स में नहीं होगा फिर टॉप फाइव स्कूल में नहीं होगा तो तुम जीवन में कुछ कर नहीं पाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। My friend Rishabh, he is just, he has given, he is given last paper, so वो जेडी बिरला से बीबीए किया, मैं जेवियर से बीकॉम किया, हम लोग दोनों सेम ही जगह पे, क्या फर्क पड़ता है, समझता है। लेकिन उस समय उसको बहुत हर्ट हुआ, ट्वेल्व में जब एग्जाम दिया तो उसको बहुत हर्ट हुआ कि यार मेरा नहीं हुआ। He screwed up in some of the exams in class twelve, panic हो गया उसको, तो ठीक है, इट्स फाइन, ठीक है ना। तो वैसा कभी मत सोचना कि ट्वेल्थ में मान लो तीन चार पांच परसेंट नंबर ऊपर नीचे हो गया तो लाइफ खत्म हो गया, वैसा नहीं होता है, ठीक है ना। कंसिस्टेंटली जो मेहनत करता है लाइफ में वही आगे बढ़ता है, सब लोग आगे नहीं बढ़ पाते हैं। अभी तुम लोग को ऐसा लग रहा है ट्वेल्थ में तुम लोग के संग स्कैम हुआ है कि भाई हाँ ट्वेल्थ का एग्जाम दे लो उसका लाइफ सक्सेस, वैसा नहीं होता है। तुमको कंसिस्टेंटली मेहनत करते रहना पड़ेगा, ठीक है ना। तो वो सब माइंडसेट से लेके ही प्रिपेयर करो, ऐसा नहीं हो कि बर्डन लगने लगे तुमको पढ़ाई, एकदम आराम आराम से स्लो जाना है और उसको समझते समझते चलना है। इंटरेस्ट लेके पढ़ेगा तब जाके क्या होगा, तुम लोग को लॉन्ग टर्म में तुम लोग देखेगा हाँ तुम लोग कर पा रहे हो उस चीज को, ठीक है ना। तो ये सब चीज एकदम दिमाग में बैठा के आगे बढ़ना है। अब ध्यान देना, कैलकुलेटर निकाल लो सब लोग, ठीक है। पहले हम लोग एक फ्री हैंड सम बनाएंगे और उस सम में जितना भी सारा डिस्कशन होगा हम लोग कर लेंगे, ठीक है। टॉपिक में कुछ है नहीं, लोन एक ऐसा चीज है जो सब लोग लेते हैं, राइट। लोन, लोन सब लोग लेते हैं, मैंने भी लिया था, ठीक है। और बेसिकली लोन क्या है, आपके पास में पैसा नहीं है, आप बैंक के पास जाते हो कि मेरे को ये प्रॉपर्टी लेना है, मेरे को ये गाड़ी लेना है, मेरे को ये घर लेना है, मेरे को ये कुछ भी लेना है, मेरे को लोन, मेरे को बिजनेस में एक्सपेंशन चाहिए तो मेरे को लोन चाहिए। तो बैंक आपको एक सर्टेन एक्स परसेंट कोट करेगा और आप उसको क्या करोगे, आप उसको इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट के फॉर्म में पे करते हो। जैसे मान लो इंडिया में कंज्यूमर प्रोडक्ट्स का इतना राइज हुआ, जैसे ये मेरा फोन है, ये रिसेंट में मैंने लिया है, दिस इज आईफोन 15 प्लस, ठीक है। ये बहुत महंगा फोन है, ये पिचहत्तर हजार रुपए का फोन है, ठीक है। आप एक बात सोचो, एक मास्टर जी, ठीक है, जिसका मंथली इनकम कितना होगा, पचास हजार, वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड का फोन यूज कर रहा है, कैसे? दैट्स जस्ट थ्रू लोन। जो क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं उसका बेसिकली uh, जो आपका लिमिट होता है वो एक लाख रुपए का होता है। अब आपको क्या क्या ऐड आता है, आप देखें टीवी में कभी ऐड देखा है, आईफोन का कैसे ऐड आता है, सैमसंग का जो अल्ट्रा फोन का कैसे ऐड आता है, स्टार्टिंग एट जस्ट two two nine nine, two five nine nine, ठीक है। कैसे आप कन्वर्ट करा लीजिए, आप कन्वर्ट करा लीजिए। जैसे मान लो तुम एक लाख रुपए का फोन ले रहे हैं, तुम एक लाख रुपए का फोन ले रहे हैं, ठीक है। पहले चीज समझो लोन से क्या हो रहा है, ठीक है। लोन का प्रोसेस वो सब तो सब कुछ सब लोग बता देगा, बट लोन से क्या हो रहा है वो समझो। तुमको बोला छब्बीस सौ रुपया करके तुमको चालीस बार देना है, ठीक है, छब्बीस सौ रुपया करके तुमको चालीस बार देना है, तो बेसिकली तुम फोर्टी मंथ्स का एक लोन ले लिया, ठीक है। अब उसके बदले में तुम एक लाख रुपए का फोन आपका पॉकेट में। So that is how the rise of consumer products began. Bajaj Finance बोल के कंपनी है, कुछ भी तुमको चाहिए तुम्हारा क्रेडिट क्वालिटी देख के वो लोग तुमको एक कार्ड बना देगा एंड जीरो परसेंट इंटरेस्ट वो लोग बोलते हैं, बट एक्चुअल में उसमें भी कमाई है। क्योंकि बजाज फाइनेंस आया इंडिया में बोल के लोगों का प्रोडक्ट्स बिक रहा है, चीज समझो, क्योंकि बजाज फाइनेंस आया बोल के कल तक जहां पर दस प्रोडक्ट सेल होता था आज वहां सौ प्रोडक्ट सेल हो रहा है। So basically there is a cut from the party जो बेसिकली सेल कर रहा है, वहां से वो लोग को मिलता है कि भाई आज जिसका सैलरी चालीस हजार रुपया है वो चालीस हजार रुपया का वॉशिंग मशीन नहीं अफोर्ड कर सकता है, एक बार में पेमेंट नहीं कर सकता है, right. So that one thing is there. उसके बाद में आप देखेंगे वो लोग अलग अलग तरीके से बोलते हैं, उनका जो loans होता है ना वो बहुत छोटे टर्म का होता है, like it ranges from three months, six months, eight months up to maximum one year. And वो लोग एक डाउन पेमेंट आपको करने बोलते हैं कि भाई अगर आपका लोन फॉर एग्जांपल थर्टी थाउजेंड का है तो वो लोग आपको बोलेंगे कि सर देखिए आपको वन थर्ड पेमेंट तो अभी करना ही पड़ेगा। उसके बाद बाकी जो है वो लोग लोन के फॉर्म में लेते हैं, प्लस वो लोग बोलते हैं एक आपका प्रोसेसिंग फी लगेगा वन परसेंट टू परसेंट। तो मोटा मोटी वो लोग जब आप हिसाब लगाओगे ना, वो लोग को वो लोग के पैसा जो वो लोग देते हैं उसमें वो लोग एक अच्छा खासा रिटर्न बैठ जाता है। एंड नॉर्मली क्या होता है बेसिकली जब आप कोई शॉप में जाते हो so there is a instant cash discount कि भाई आप अगर कैश में प्रोडक्ट लेते हो, बेसिकली आप अगर पूरा पेमेंट करके प्रोडक्ट लेते हो वर्सेस अगर आप बजाज फाइनेंस में लेते हो, तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स में आप देखोगे एक प्राइस में डिफरेंस आता है, पांच सौ रुपए का ही फर्क आता है फॉर एग्जाम्पल, बट बीस हजार रुपए का प्रोडक्ट में पांच सौ रुपए बहुत होता है। वो लोग बोलेंगे आप पूरा पैसा भी दीजिए मैं आपका पांच सौ रुपए कम कर दूंगा। बट अगर आप बजाज फाइनेंस के थ्रू जाओगे तो अगर आप पूरा वो सिस्टम देखोगे ना, सिस्टम अगर आप देख, जैसे हमारा प्रोडक्ट में क्या होता है, अगर आप वेबसाइट से परचेज करते हो हमारा क्रेडिट कार्ड पे चार्ज लगता है, वो चार्ज अभी हम लोग बियर करते हैं, but we are giving the students all kinds of options because हम लोग को अपना प्रोडक्ट्स का जो सेल है उसको मैक्सिमाइज करना है। आज जो क्रेडिट कार्ड के थ्रू परचेज करना चाहता है, जो वर्किंग प्रोफेशनल है, तो वो एक बार में हो सकता है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड अफोर्ड नहीं कर पाएगा, छह महीने का कोर्स है वो सिक्स मंथ्स का ईएमआई ले लेगा। लेकिन अगर मैं उसको बोलूं नहीं भाई तेरे को तो पूरा पैसा अभी देना पड़ेगा, तो हो सकता है वो हमारे से प्रोडक्ट नहीं ले। तो वो जो पच्चीस हजार रुपए का दो परसेंट होता है, पांच सौ रुपए वो हम लोग बियर करते हैं। Are you, are you getting the point? ठीक है ना। सो दिस इज समथिंग जो बेसिकली बैंक क्या करता है, सोचो पहले बैंक क्या कर रहा है, बैंक हमसे डिपॉजिट ले रहा है चार परसेंट, पांच परसेंट, छह परसेंट पे, और बैंक लोन प्रोवाइड कर रहा है आठ, दस, ग्यारह, बारह परसेंट पे, right. Two kinds of loans are there, secured loan and unsecured loan. Secured loan basically क्या होता है, जब आप बैंक के बैंक कुछ गिरवी रखता है, फॉर एग्जांपल आप जो बैंक से लोन लेते हो तो जो प्रॉपर्टी आप लेते हो वो उसका कागज बैंक के पास में रहता है जब तक आप पूरा लोन कंप्लीट नहीं कर लेते हो, राइट। पहले प्रीपेमेंट में चार्जेस वगैरह होते थे, लेकिन आज के दिन पे आप जब प्रीपेमेंट करते हो तो उस पर जनरली कोई चार्जेस नहीं होते, बट एक लॉक इन जरूर होता है। लॉक इन का मतलब क्या होता है कि भाई बैंक आपको बोलेगा आने वाला एक साल तक आप मेरे को प्रीपेमेंट नहीं कर सकते हो। क्यों नहीं कर सकते हो? अगर मान लो तुम बैंक से लोन ले लिया एक करोड़ रुपए का और तुम छह महीना बाद ही जाके बैंक को एक करोड़ रुपए दे दिए तो बैंक को उसमें कुछ फायदा ही नहीं हुआ। एक करोड़ का अगर तुम आठ परसेंट करेगा तो कितना होता है? आठ लाख रुपया। वो भी तुम छह महीना बाद, मतलब बैंक कितना ब्याज कमाया? मे बी चार लाख पांच लाख रुपया बैंक ब्याज कमाया होगा, राइट। तो बैंक को उससे ज्यादा कमाना है तो प्रीपेमेंट में हो सकता है वो लोग एक लॉक इन लगा दे कि पहला दो साल में आप इतना ही प्रीपेमेंट कर सकते हो, बिकॉज बैंक को भी अपना कैश फ्लो को मैच करना पड़ता है। चीज समझो, बैंक तुमको लोन दे दिया, बैंक तुमको लोन दे दिया, बोला कि सर आप पच्चीस साल का लोन ले लीजिए, ठीक है। बैंक जो डिपॉजिट एक्सेप्ट कर रहा है, जो सेविंग्स बैंक में जो हम लोग डालते हैं, उसमें क्या होता है, मान लो आज मैंने बैंक में जाके दो लाख रुपए जमा कराया, अब कल मैं एक चेक ड्रॉ करता हूं बैंक में, मैं कल एक चेक ड्रॉ कर दिया बैंक में, तो बैंक को पैसा देना पड़ेगा। मैं जब चेक ड्रॉ कर रहा हूं मतलब that is an order to bank कि आप मेरा पैसा मेरे को दीजिए, समझ रहे हैं। बट अगर बैंक मेरे को लोन पास कर दे तो क्या बैंक मेरे को बात बोल सकता है कि आपको मैंने लोन दिया आप मेरा पैसा वापस दीजिए? नहीं। तो बैंक को अपना कैश फ्लो को ढंग से पूरा मैच करना पड़ता है, तो वो हम लोग आगे वाले चैप्टर्स में देखेंगे, ठीक है। एसेट और लाइबिलिटी का बैंक को मैच करना पड़ता है। अब हम लोग एक बेसिक Example देके समझेंगे कि लोन का पूरा फंक्शनिंग होता कैसे है, ठीक है। फॉर Example मान लेते हैं एक हजार रुपए का लोन है, सेवन परसेंट इंटरेस्ट है, तीन साल का लोन है, तीन साल का लोन है और हम हर साल के एंड पे इंस्टॉलमेंट पे करेंगे। तो तीन साल में एनुअल इंस्टॉलमेंट मैं पे करूंगा, तो हर साल के एंड पे लेट से सपोज मैं एक्स पेमेंट करूंगा। Loan Schedule का क्वेश्चन को देखते ही, सबको मेरा वॉइस आ रहा है ना प्रॉपर, ठीक है, ओके। सो Loan Schedule का क्वेश्चन को देखते ही सबसे पहले हम लोग को इंस्टॉलमेंट निकालना पड़ता है, ठीक है। सो अल्टीमेटली यहां पर क्या हो रहा है, एक्स मेरा इंस्टॉलमेंट का अमाउंट है, तीन साल हम देंगे annually in arrear which is A three, तीन साल हम देंगे annually in arrear which is A three and this will be equal to one thousand, ठीक है। एकदम ध्यान से सुनना, एकदम ध्यान से सुनना। एक हजार रुपए का लोन लिया मैंने बैंक से, एक हजार रुपए का मैं, अब कुछ मत करना, एकदम ध्यान से पहले सुनो, ठीक है। एक हजार रुपए का मैंने बैंक से लोन लिया है, एक्स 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 करके मैं तीन बार दूंगा, राइट। पहला एक साल के एंड पे, दूसरा दो साल के एंड पे, तीसरा तीन साल के एंड पे, एक्स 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 करके मैं तीन बार दूंगा। So this is an annuity paid in arrear for three years, इसीलिए A three. So basically this is the inflow for the bank and this is the outflow for the bank. Equation of value क्या बोलता है, present value of inflow is equal to present value of outflow, ठीक है ना। अब यहां से एक्स कैलकुलेट करिए, यहां से अब एक्स कैलकुलेट करके बताइए कितना आ रहा है।
इधर जगह नहीं है बैठने का, थोड़ा आगे कर बेंच को। हम्म, तुम इधर बैठ जाओ, इसको थोड़ा आगे कर लेना, बेंच को थोड़ा आगे कर ले। हाँ, कितना आ रही है? 381.05, ठीक है ना। बेसिकली एक हजार रुपए का मैंने लोन लिया है बैंक से, ठीक है। इसका टाइमलाइन देख लीजिए एक बार। तो टाइमलाइन क्या है, जीरो पे मेरे पास में आया एक हजार, वन पे चला गया एक्स, टू पे चला गया एक्स और थ्री पे चला गया एक्स, ठीक है ना। आज का अगर कोई आधा घंटा सुन लिया ना, उसका बीस नंबर पक्का हो जाएगा एग्जाम में। Loan Schedule से बीस नंबर का क्वेश्चन अब की बार पक्का आएगा, ठीक है। एकदम ध्यान से सुनना, आज से जो भी टॉपिक मैं कराऊंगा सब में बीस बीस नंबर का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। दो सौ नंबर का पेपर है, दस टॉपिक मैं कराऊंगा आज से पूरे CM1 में, हर टॉपिक से बीस नंबर का क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, ये बात याद रखना। तो every class, every set of class, every set of two classes, every set of three classes is of twenty marks, ठीक है। पेपर ए अगर अच्छे से समझ गया ना तो Excel का पांच तो क्लास भी कर लेगा तो भी Excel पूरा आराम से बना देगा, क्योंकि कॉन्सेप्ट तुमको पता है। Excel का फॉर्मूला मैं पांच क्लास में बता दिया, बेसिक वाला क्लास, उसके बाद तुम लोग खुद से पूरा Excel का असाइनमेंट बना सकते हैं। समझ गया ना, ये बात दिमाग में रखना। यह है थ्री एटी वन। अब इसको थोड़ा खोलते हैं, अब इसको थोड़ा इसका पुर्जा खोलते हैं, ठीक है। अब ध्यान देना, अब कैलकुलेटर हाथ में ले लो, अब कैलकुलेटर हाथ में ले लो, एकदम सिंपल फंक्शनिंग करते हैं, ठीक है। हजार रुपए का मैंने लोन लिया बैंक से, टाइम जीरो पे, एक साल का इसमें ब्याज जोड़ दो, एक साल का इसमें ब्याज जोड़ दो तो सत्तर आ जाएगा, और जो लोन अमाउंट था एक हजार, मतलब टाइम वन पे Loan Outstanding कितना है, टाइम वन पे Loan Outstanding कितना है हजार सत्तर, इंस्टॉलमेंट कितने का पे किया three eighty one point zero five, minus करके बताइए कितना आ रहा है। टाइम वन पे ईएमआई देने के बाद में कितना लोन बच रहा है ये बताइए, सिक्स एटी एट पॉइंट जितना भी आ रहा है। अब ये जो सिक्स एटी एट है, ये जो सिक्स एटी एट पॉइंट जो भी है, इस पे वापस से सात परसेंट का ब्याज मारिए। सिक्स एटी एट जो मेरा Loan Outstanding है टाइम वन पे, इसको टाइम टू पे लेके जाएंगे। जब भी पैसा को आगे लेके जाएंगे मतलब ब्याज चढ़ेगा, पीछे लेके आएंगे मतलब ब्याज उतरेगा। तो सात परसेंट का ब्याज कितना आता है बताइए, फोर्टी एट पॉइंट समथिंग आ रहा है। इस पे ऐड कर दीजिए लोन का अमाउंट, मतलब टाइम टू पे Loan Outstanding कितना है before paying the EMI, seven seven thirty seven thirty six point. फिर मैं ईएमआई पेमेंट कर दिया three eighty one point zero five का, बताइए ईएमआई पेमेंट करने के बाद में कितना आ रहा है Loan Outstanding टाइम टू पे बताइए, थ्री फिफ्टी फोर या फिर थ्री फिफ्टी फाइव। इसमें सात परसेंट का ब्याज मारिए, बताइए कितना आता है ब्याज। हाँ जोर से बोलो, ट्वेंटी फोर। अब इसमें ऐड कर दो ये वाला और बताओ कितना आ रहा है। प्रिंसिपल ऐड कर दीजिए, प्रिंसिपल ऐड कर दीजिए, बताइए कितना आ रहा है। थ्री, वो थोड़ा बहुत राउंडिंग एरर हो रहा होगा अपना में, लेकिन ये आएगा एग्जैक्ट थ्री एटी वन आएगा, एग्जैक्ट थ्री एटी वन आएगा। और तीन साल के बाद में थ्री एटी वन पेमेंट कर देंगे, लोन क्लोज हो जाएगा, लोन क्लोज हो जाएगा, ठीक है। अब लाल में देखते रहना, अब लाल में देखते रहना। पहला साल में ब्याज कितना दिए? सत्तर। दूसरा साल में ब्याज कितना दिए? तीसरा साल में ब्याज कितना दिए? समझ रहे बात को? धीरे धीरे करके ब्याज गिर गया। क्यों ब्याज गिर गया? क्यों ब्याज गिर गया? बिकॉज मेरा जो loan outstanding था, पहला साल में हजार था, दूसरा साल में सिक्स एटी एट और तीसरा साल में थ्री फिफ्टी फोर। जैसे जैसे प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग गिरेगा वैसे वैसे ब्याज भी गिरेगा। और मैंने ईएमआई जो पेमेंट किया वो सेम किया, तीनों साल में ईएमआई जो पेमेंट किया वो सेम किया। मतलब कैपिटल रीपेड जो है, कैपिटल रीपेड जो है वो ओवर द इयर्स क्या हुआ है? बढ़ा है, घटा है कि सेम रहा है? बढ़ा है। कैपिटल रिपेड बढ़ेगा। क्यों? पहला साल जो थ्री एटी वन दिए इसमें ब्याज का कितना? सत्तर, तो इससे माइनस करो सत्तर तो कितना आएगा? थ्री हंड्रेड एंड टेन रुपीज। पहला साल मैंने पेमेंट किया किसके लिए? प्रिंसिपल रिपेड के लिए। दूसरा साल में थ्री एटी वन माइनस फोर्टी एट करिए तो पहले वाले से थोड़ा बढ़ेगा, फिर आप थ्री एटी वन माइनस ट्वेंटी फोर करो तो दूसरे वाले से थोड़ा बढ़ेगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? Over the time, over the time अगर हम लोग देखेंगे, मैं यहां पर पेमेंट किया थ्री एटी वन का, फिर यहां पर थ्री एटी वन का, फिर यहां पर थ्री एटी वन का। लोन कितने का लिया था? एक हजार रुपए का, राइट। ओवर द टाइम हम लोग देखेंगे जो कैपिटल रिपेड होता है वो ऐसा जाता है, कैपिटल रिपेड जो होगा वो ऐसा जाएगा, और जो इंटरेस्ट पेड होगा वो कुछ ऐसा जाएगा। बनाना मत इसको, मैं और अच्छे तरीके से, इंटरेस्ट पेड होगा वो ऐसे जाएगा, राइट। मतलब कि अगर हम लोग देखेंगे तीन पेमेंट जो हुआ है इक्वल अमाउंट्स का, तीन पेमेंट जो हुआ है उसमें तीन पेमेंट का जो इक्वल अमाउंट हुआ है उसमें पहला साल में ऐसा था, पहला साल में ऐसा था, दूसरा साल में ऐसा है, तीसरा साल में ऐसा है। मतलब कि ये वाला जो पार्ट है वो ब्याज का है, ये वाला जो पार्ट है वो ब्याज का है, ये वाला जो पार्ट है वो ब्याज का है। ओवर द टाइम जो मेरा ब्याज है वो गिरते चला जाएगा एंड कैपिटल रिपेड जो है वो बढ़ते चला जाएगा, ठीक है ना। What is, what is loan outstanding? ये जो हजार रुपया है ये क्या है पहले तो ये बताओ। ये जो तीन कैश फ्लोज है थ्री एटी वन का, इन सबको अगर टाइम जीरो पे लाएंगे ना तो एक हजार रुपया आएगा। समझ गया? क्योंकि आज मेरे पास हजार रुपया नहीं था बोल के मैंने लोन लिया, और हम बैंक को क्या बोले कि हम एक बार में नहीं चुकाएंगे, हम हौले हौले चुकाएंगे। हौले हौले चुकाएंगे मतलब हम थ्री एटी वन करके धीरे धीरे देंगे आपको आने वाला तीन साल में। इसीलिए ये जो ईएमआई जो है, बेसिकली इक्वेटेड इंस्टॉलमेंट जो है, ये मैं हर साल पेमेंट कर रहा हूं। Every year I am making this payment of three eighty one.
ठीक है ना। अब इसमें आपका कैपिटल रिपेड भी है और इसमें आपका इंटरेस्ट भी है। Is it clear to all of you, yes और नो? ठीक है ना, ओके। ये सब आपको क्लास के बाद मिल जाएगा, ठीक है, सुनते चले जाओ। एक और एग्जांपल लेते हैं अभी हम लोग, एक और एग्जांपल लेंगे। पांच हजार रुपए का लोन है, ठीक है, दस परसेंट का ब्याज रेट है, पांच साल का लोन है, ठीक है, पांच साल का लोन है, फाइव इयर्स का लोन है, फाइव इयर्स का लोन है। सबसे पहले Loan Schedule का क्वेश्चन देखते ही क्या करेंगे, इंस्टॉलमेंट निकालेंगे। हर साल के एंड पे मैं एक्स दूंगा, पांच साल का एन्युटी बनेगा। सो बेसिकली पांच हजार रुपया मैंने लिया बैंक से, बदले में एक्स ए फाइव देना पड़ेगा, right. And the rate of interest is ten percent. Table book में जाइए, टेन परसेंट का केस में ए फाइव देखिए और आंसर निकालिए, बताइए कितना आ रहा है। फटाफट से जाइए, सब लोग, सब लोग करो इसको, सॉल्व करिए, कितना आ रहा है बताइए। ठीक है, बोलो। वन थ्री वन एट आ रहा है, one three one eight point nine eight आ रहा है। चलो ठीक है, अब एक Loan Schedule बनाएंगे हम लोग। अब एक Loan Schedule बनाएंगे, यहां पर आएगा ईयर्स, यहां पर आएगा Loan Outstanding एट स्टार्ट, ठीक है, यहां पर आएगा इंस्टॉलमेंट, ठीक है, यहां पर आएगा इंटरेस्ट, यहां पर आएगा कैपिटल रीपेड, यहां पर आएगा आपका कैपिटल रीपेड, ठीक है, यहां पर आएगा आपका loan outstanding at end of year, ठीक है। ये मैंने कॉलम्स बना दिया, तो ईयर्स में कॉलम्स क्या बनेगा, वन टू थ्री फोर और five. Loan outstanding at the start है फाइव थाउजेंड, इंस्टॉलमेंट है one three one eight point nine eight, ये वाला सब में सेम रहेगा, यस और नो? ये वाला सब में सेम रहेगा। पहला साल का इंटरेस्ट, इंटरेस्ट का रेट कितना दिया है, दस परसेंट दिया है, यस और नो? जल्दी जल्दी बोलिए। तो पांच हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा, पांच सौ। One three one eight point nine eight में सबसे पहले ब्याज का पैसा कटेगा, सबसे पहले ब्याज का पैसा। तुम लिख मत, क्या लिख रहे तुम, क्या लिख रहे? हम बोले कुछ लिखने, हम बोले, हम बोले क्या? इधर बसना चाहिए, इधर इधर लिख के क्या होगा, इधर खून में आना चाहिए। One three one eight point nine eight से पांच सौ रुपया माइनस करो, पांच सौ रुपया माइनस करो, सबसे पहले ब्याज का पैसा कटेगा। बैंक तुम्हारा सगा लागे है क्या? सबसे पहले ब्याज का पैसा लेगा तुमसे, उसके बाद जो बचा कुचा है, देखो मोटा मोटा हिसाब इतना है, एक करोड़ का लोन पे एक परसेंट का मंथली रेट के हिसाब से लाख रुपया ईएमआई बनता है, एकदम सिंपल हिसाब। बीस से पच्चीस साल का अगर लोन लेगा, हाउसिंग लोन, घर में कभी बात हो, घर में पूछे कि हम एक करोड़ का लोन लेने का सोच रहे हैं, तो बोलना मोटा मोटा एक लाख रुपया ईएमआई बनेगा, वहीं देखेगा इज्जतें मिलना चालू घर पे, समझ गया? जहां ये बात बोल दिया ना, हाँ एक लाख रुपए का ईएमआई बनेगा। अब होता क्या है हिसाब, अब मान लो आठ परसेंट का इंटरेस्ट है तो एक करोड़ का आठ परसेंट आठ लाख रुपए तो ब्याज का काटेगा। आठ से दस परसेंट का इंटरेस्ट है, मान लो दस परसेंट का इंटरेस्ट है, तुम पेमेंट किया बारह लाख रुपए बैंक को, पहला साल में एक लाख रुपए करके बारह लाख रुपए बैंक को पेमेंट कर दिया, इंटरेस्ट का बैंक कितना काट लिया, नौ से दस लाख, लोन कितना चुका, दो लाख, समझा ना? तो basically loan outstanding at the end of first year बचेगा कितना, नाइंटी एट से नाइंटी सेवन लैक्स। फिर दोबारा से अब उसमें दोबारा से दस परसेंट मतलब साढ़े नौ लाख रुपए ब्याज का कट जाएगा, तो पहला साल दो लाख रुपया कट गया प्रिंसिपल में, फिर ढाई लाख, फिर तीन लाख। तुम देखेगा कि तुम पांच साल पेमेंट किया बारह लाख करके पांच साल अगर तुम साठ लाख रुपया पेमेंट किया, लेकिन तुम्हारा जो loan outstanding है वो कहीं ना कहीं खड़ा होगा नब्बे लाख या फिर छियासी, सत्तासी। तो जो भी बैंक को इंटरेस्ट कमाना होता है वो पहला तीन चार साल में कमा लेता है, क्योंकि तुम तो स्टेबल हो जाएगा ना तीन चार साल में, तुम तो लोन छोड़ेगा थोड़ी, तुम तो लोन पेमेंट कर देगा। एंड लोन थोड़ा बहुत लेना बेनिफिशियल होता है। अगर आप घर में सारे फैमिली मेंबर्स के साथ लोन लेते हैं, को बोरोवर्स ऐड करते हैं, तो आपको टैक्स में बेनिफिट मिलता है, बिकॉज सरकार ये चाहती है कि हर जन का अपना खुद का घर हो। तो बेसिकली जो आप लोन लेते हो उसमें आपको जो इंटरेस्ट होता है, जो इंटरेस्ट होता है उसमें आपको टैक्स में डिडक्शन मिलता है, ठीक है ना। अब जैसे मान लो अगर दो जन मिलके लोन ले रहा है वर्सेस अगर एक जन लोन ले रहा है, एक जन लोन लेगा तो दो लाख का इंटरेस्ट में बेनिफिट मिलता है टैक्स में, लेकिन अगर दो जन मिलके लोन लेगा, जैसे मम्मी पापा लोन ले लेते हैं मिलके, तो दो लाख दो लाख चार लाख का टैक्स का बेनिफिट हो जाएगा, समझा। एंड थोड़ा बहुत लोन रहना चाहिए। लोन रहने से बेसिकली क्या होता है ना, आपका जो क्रेडिट प्रोफाइल है वो बिल्ड होता है। बेसिकली मेरे को जब मैं ये प्रॉपर्टी ले रहा था तो बैंक मेरे को लोन देने से मना सिर्फ इसीलिए कर दिया क्योंकि मेरा पास में कोई क्रेडिट हिस्ट्री नहीं था। बोला सर आपने कभी पहले लोन नहीं लिया तो मैं आपके बारे में जानता ही नहीं हूं, तो पहले मैं लोन लिया छोटा अमाउंट का, उसको चुकाया, तब जाके मेरे को बड़ा अमाउंट का लोन मिला। तो ऐसे भी होता है, ठीक है ना। बेसिकली तो लोन रहने से आपका क्रेडिट प्रोफाइल बिल्ड होता है एंड आपका जितना अच्छा क्रेडिट स्कोर होगा, आपका जितना अच्छा क्रेडिट क्वालिटी होगा, उसी हिसाब से आपका ब्याज जो है वो डिसाइड होता है, because you don't want to be a bad risk for the bank, ठीक है ना। So bank always maintains good asset quality, ठीक है। आइए, तो बेसिकली ये हो गया। अब यहां पर कैपिटल रिपेड कितना आएगा, eight one eight point nine eight, point में मैं उतना नहीं जा रहा। So what is the loan outstanding, पांच हजार का लोन लिया, एट वन एट चुकाया, तो बैलेंस कितना बचा, four one eight one. Loan outstanding at the end of first year is equal to loan outstanding at the start of second year, ठीक है ना। अब इसमें फोर वन एट वन में दस परसेंट लगाएंगे, मतलब चार सौ अट्ठारह पॉइंट समथिंग आएगा। इंस्टॉलमेंट है वन थ्री वन एट का, चार सौ अट्ठारह माइनस हो गया तो कितना आया बताइए, नौ सौ पॉइंट जो भी आ रहा है अब, ठीक है। अब फोर वन एट वन से नौ सौ माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, Three two eight one. Loan outstanding at the end of second year is equal to loan outstanding at the start of. अब ये वाला जो आ गया, अब इसका दस परसेंट मतलब कितना आएगा? Three two eight point something. One three one eight से ये माइनस करेंगे, इंस्टॉलमेंट से इंटरेस्ट माइनस करेंगे तो कैपिटल रिपेड आ जाएगा। बताइए nine nine ninety point nine ninety, ठीक है। अब थ्री टू एट वन से नाइन नाइनटी माइनस करेंगे तो कितना आएगा? टू टू नाइन वन। और ये वाला अमाउंट को मैं जाके यहां पर लिख दूंगा टू टू नाइन वन। अब टू टू नाइन वन का इंटरेस्ट कितना आएगा? Two two nine point something. One three one eight से टू टू नाइन को माइनस करेंगे तो कितना आएगा? बोलो वन जीरो एट नाइन। अब टू टू नाइन वन से वन जीरो एट नाइन को माइनस करेंगे तो कितना आएगा? वन टू जीरो टू। फिर one two zero two is the loan outstanding. अब वन टू जीरो टू में एक सौ बीस रुपए आएगा ब्याज का। अब वन थ्री वन एट से एक सौ बीस रुपए को माइनस करने से कितना आएगा बताइए? हाँ, one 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 nine, one one nine, मोटा मोटी देखो आ रहा है one two zero two one one nine eight, मोटा मोटी आ रहा है ना। तो लोन पूरा यहां पर खत्म हो गया। समझता है? वो थोड़ा बहुत राउंडिंग एरर आ रहा है, मतलब this is the loan schedule जो हम लोग अभी तो पांच साल का है, बट यही समझो पच्चीस साल का मंथली में तो वो तो हम लोग नहीं बना पाएंगे, इसीलिए Excel पे बनाते हैं बोला, इसीलिए वो हम लोग Excel पे बनाएंगे, वो आपको मैम सिखाएगी, रिकॉर्डेड लेक्चर में दिया हुआ है, लाइव में इंडस्ट्री एक्सपर्ट लोग कराएंगे, ठीक है ना। So basically this is the, आप सुनो, अब एग्जाम में तुमसे दो तीन तो चीज पूछेगा, आप समझ लो ये तो बना दिए, एग्जाम में थोड़ी ना बोलेगा कि Loan Schedule बना दो, Loan Schedule बनाना तो कितना ईजी है, ठीक है। अब एग्जाम में क्या पूछेगा सुनो, बोलेगा what is the capital repaid in the third year, capital repaid in the third year. तो capital repaid in the third year ये तो यहां पर दिख रहा है नौ सौ नब्बे है, बट एग्जाम में निकालेंगे कैसे? Capital repaid in the third year is also equal to, is also equal to, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, जो नौ सौ नब्बे है ये क्या है? This minus this, yes और नो? ध्यान सुनना, capital repaid in the third year is nothing but loan outstanding at time two minus loan outstanding at time three. एक बात समझना, तुमको बोलेगा कि what is the loan outstanding at time three, तो कैसे निकालेंगे? What is the loan outstanding at time three? तुम बोलेगा तीन साल के बाद में मेरे को loan Outstanding निकालने बोल रहा है। जब भी Loan Outstanding निकालने बोलेगा तो अज्यूम करेंगे कि वहां का पेमेंट हो चुका है, मतलब अगर टाइम थ्री पे Loan Outstanding निकालने बोल रहा है तो कितना इंस्टॉलमेंट जा चुका है? एक दो तीन, कितना बाकी है?
दो। तो basically loan outstanding is nothing but the present value of all the future installments that I am going to make. Loan outstanding is nothing but it is the present value of all the future installments that I am going to make. So कितना इंस्टॉलमेंट बाकी है? दो। सो बेसिकली एक को टानेंगे एक साल, एक को टानेंगे दो साल, एक को टानेंगे एक साल और एक को टानेंगे दो साल। तो बेसिकली मेरा ये वाला जो फिगर है वो आ जाएगा। Is it clear to all of you? समझ में आता है? तुमसे पूछेगा what is the interest paid in the second year, तो interest paid in the second year यहां पर तो दिख रहा है, बट निकालेंगे कैसे? सोचो, आराम से सोचो कि ये आया कैसे। ये आया loan outstanding at time one पे इंटरेस्ट का रेट मारने से आया, loan outstanding at time one पे इंटरेस्ट का रेट मारने से आया, यस और नो? तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे मान लो बोलता है calculate the interest paid in the second year, interest paid in the third year, interest paid in the fourth year, तो क्या करेंगे, जिस साल का बोलेगा उससे एक टाइम पहले ईयर एंड पे पहले Loan Outstanding निकालेंगे। जैसे यहां पर बोला loan interest paid in the second year निकालो, तो loan outstanding at time one निकालेंगे, उस पे ब्याज का रेट मारने से मेरे को, अब loan outstanding at time one कैसे निकालेंगे बता दो, अभी जस्ट बोले थे मैंने। Loan outstanding at time one is nothing but the present value of all the future installments that I am going to make. I am going to make the installment this, this, this and this. So basically it will be nothing but the installment A4, A4, right? एक पेमेंट होगा एक साल बाद, एक पेमेंट होगा दो साल बाद, एक पेमेंट होगा तीन साल बाद, एक पेमेंट होगा चार साल बाद। ठीक है, यही टाइप का क्वेश्चन पूछेगा, बोलेगा टोटल इंटरेस्ट पेड, इन सबका सम कर देंगे, राइट? इंटरेस्ट टोटल इतना ही पेमेंट किए ना, बोलेगा टोटल इंटरेस्ट पेड। और एक तरीका है टोटल इंटरेस्ट पेड निकालने का, मेरा इंस्टॉलमेंट कितना है वन थ्री वन एट, कितना बार दिए, पांच बार, इंटू फाइव करेंगे, मतलब total repayment, total repayment minus the loan, total repayment से अगर लोन को माइनस कर देंगे तो मेरा आंसर आ जाएगा, यस और नो। ठीक है, ऑनलाइन में यहां तक सही है, सबको क्लियर हो रहा है? ठीक है, सो क्या बोलेगा हम लोग को, हम लोग को बोलेगा टोटल इंटरेस्ट पेड, तो जो इंस्टॉलमेंट है टोटल repayment निकालेंगे और माइनस कर देंगे लोन का अमाउंट। समझ गया? अब जैसे मान लो तुम लोग से क्वेश्चन पूछते, थोड़ा कंफर्टेबल हो, तुम लोग को बोलता है loan outstanding at time four निकालने, तो कैसे निकालेंगे बताओ? यही सम है, यही सम है, सब कुछ इसी में और कुछ नहीं है। Yes, C S one is in the, बोलो। हाँ Very good. Time 5 पे जो आउटस्टैंडिंग है वो नहीं, टाइम 5 पे जो इंस्टॉलमेंट जो है, basically loan outstanding at time 4 is nothing but the present value of the fifth installment that I am going to make. So it is nothing but the 1318 which is going to be paid at time 5 into 1 year discounting factor which is V. ठीक है, तो 1318 V यही बोलता है loan outstanding at time 3 निकालने तो क्या करते, 1318 V plus 1318 V square. Loan outstanding at time 2 कैसे निकालते, 1318 V, 1318 V square, 1318 V cube. Loan outstanding at time 1 कैसे निकालते, 1318 V, 1318 V square, 1318 V cube, 1318 V to the power 4। समझ गया? ये जो 5000 है ये कैसे आ रहा है, 5000 कैसे आ रहा है बताओ तो, कैसे आ रहा है? सारा का सारा ये तो किए थे ना हम लोग, इक्वेशन क्या बनाए थे, इक्वेशन तो ये बनाए थे 1318, 1318 A five is 5000। समझ में आ रहा है? अब जो कॉपी करना कर लो।